गुड मॉर्निंग सभी देशवासियों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट ये है कि ब्राज़ील को पीछे छोड़ते हुए भारत विश्व में कोरोना संक्रमण के मामले में दूसरे स्थान पर पहुँच गया है। अब समझ में नहीं आ रहा है कि इस खबर पर हंसें या फिर रोएँ। कोई भी देश विश्व में अगर पहला, दूसरा या तीसरा स्थान प्राप्त करता है तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि होती है। लेकिन ये जो उपलब्धि है कोरोना संक्रमण के मामले में, इस पर तो रोने के अलावा कुछ समझ में नहीं आता है। बहरहाल, देश में एक दिन नब्बे हज़ार आठ सौ दो लोगों के कोरोना वायरस से संक्रमित होने की पुष्टि होने के बाद मरीजों की संख्या बयालीस लाख के पार चली गई है। बत्तीस लाख पचास हज़ार लोग स्वस्थ हो चुके हैं और इस तरह से रिकवरी रेट जो है वो सतहत्तर पॉइंट तीन परसेंट हो गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक कोरोना वायरस के कुल मामले बढ़कर बयालीस लाख हो गए हैं, जबकि मृतकों की कुल संख्या इकहत्तर हज़ार छः सौ बयालीस हो गई है। मृत्यु दर घटकर एक पॉइंट सेवन परसेंट हो गई है। इस समय देश में आठ लाख बयासी हज़ार पाँच सौ बयालीस लोग संक्रमण की चपेट में हैं, जो कि कुल मामलों का बीस पॉइंट नाइन नाइन परसेंट है। अब एक सीधा सा सवाल आप सभी के मन में आता होगा कि आखिर इसका इलाज क्या है, इसका हल क्या है, कब तक आएगा टीका, कब तक आएगी वैक्सीन। तो आइए इन्हीं सब मामलों पर विचार करते हैं। आज के इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि कब तक वैक्सीन उपलब्ध हो सकती है और भारत में इस वैक्सीन की कीमत कितनी होगी। पहले जान लेते हैं कि वैक्सीन के मामले में वैश्विक स्थिति क्या है। इसी साल 11 अगस्त को रूस ने कोविड 19 की पहली वैक्सीन को रजिस्टर किया और इसे स्पुतनिक वी नाम दिया है। रूस का कहना है कि उसने मेडिकल साइंस में एक बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है, लेकिन आलोचकों का कहना है कि ये vaccine clinical trial के तीसरे चरण से नहीं गुजरी है और इस कारण ये यकीन नहीं किया जा सकता कि वैक्सीन कारगर होगी।
दुनिया भर के कई देशों में कोरोना वैक्सीन बनाने की कोशिशें हो रही हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार चौंतीस कंपनियाँ कोरोना वैक्सीन बना रही हैं और इनमें से सात के तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल जारी हैं। वहीं तीन कंपनियों की वैक्सीन दूसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल तक पहुँची हैं। संगठन के अनुसार और 142 कंपनियाँ भी वैक्सीन बना रही हैं और अब तक प्री क्लिनिकल स्तर तक ही पहुँच पाई हैं। WHO की चीफ साइंटिस्ट सौम्या स्वामीनाथन के अनुसार ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की बनाई वैक्सीन, जिसे एस्ट्राजेनेका का नाम है, वो बड़े पैमाने पर बना रही है, वो सबसे उन्नत वैक्सीन है अब तक की। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की वैक्सीन जिसका नाम है एस्ट्राजेनेका, जो कंपनी बना रही है, वो सबसे उन्नत वैक्सीन अब तक की है, सबसे आगे चल रही है। कोरोना वैक्सीन बनने की खबरों के बीच अब वैज्ञानिकों समेत आम लोगों को उम्मीद है कि वैक्सीन कुछ महीनों में आ जाएगी, लेकिन उन्हें फिक्र है इसकी कीमत की। वैज्ञानिकों को फिलहाल ये भी चिंता है कि कोरोना वायरस को दूर रखने के लिए वैक्सीन के कितने डोज लेने होंगे, यानी कितनी बार ये टीका लगाना पड़ेगा। वैक्सीन की कीमत के बारे में अब तक जो जानकारी मिली है उसके अनुसार एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की वैक्सीन बना रही कंपनी एस्ट्राजेनेका ने कहा है कि वो कम कीमत पर लोगों को कोरोना वैक्सीन उपलब्ध कराएगी और उसकी कोशिश होगी कि वो इससे लाभ ना कमाएँ। बीते महीने मैक्सिको में कंपनी के प्रमुख ने कहा था कि लातिन अमेरिका में वैक्सीन की कीमत चार डॉलर प्रति डोज से कम होगी, यानी तीन सौ रुपये प्रति डोज के लगभग भारत में पड़ेगी। बात करें भारत की तो भारत में इस वैक्सीन को बड़े पैमाने पर बना रहे सीरम इंस्टीट्यूट ने कहा है कि भारत और विकासशील देशों के लिए इस वैक्सीन की कीमत तीन डॉलर यानी दो सौ बीस रुपये के करीब होगी। इटली के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि यूरोप में इसकी कीमत ढाई यूरो तक हो सकती है। अगस्त में कोरोना वैक्सीन के लिए ऑस्ट्रेलिया ने भी एस्ट्राजेनेका के साथ करार किया है। देश के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन का कहना है कि वो अपने सभी नागरिकों को कोरोना की वैक्सीन मुफ्त देंगे। इसके लिए सरकार क्या कीमत चुकाएगी, इस पर अभी तक कुछ नहीं कहा गया है। फ्रांस की सनोफी पास्चर की जो वैक्सीन है उसके बारे में कहा गया है कि उसकी भविष्य की कोविड 19 वैक्सीन की कीमत 10 यूरो प्रति डोज यानी नौ सौ रुपये से कम हो सकती है।
अब आइए जान लेते हैं कि वैक्सीन के मामले में भारत की क्या स्थिति है। कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए भारत में तैयार किए जा रहे वैक्सीन का दूसरे फ़ेज़ का ट्रायल किया जा रहा है। हैदराबाद की कंपनी बायोटेक भारत बायोटेक भारत की ओर से तैयार की गई कोवैक्सीन के दूसरे फ़ेज़ का ट्रायल किया जा रहा है। पहले फ़ेज़ के ट्रायल में मिली सफलता से उत्साहित टीम अब दूसरे फ़ेज़ की तैयारियों में जुट गई है। पहले फ़ेज़ का जो ट्रायल था वो सफल रहा है और अब दूसरे फ़ेज़ का ट्रायल शुरू किया जाने वाला है। पीजीआई रोहतक के vice chairman doctor OP Kalra ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा है कि हमें भारत बायोटेक की ओर से कोवैक्सीन के सेकंड फ़ेज़ ट्रायल की अनुमति मिल गई है। वैक्सीन के ट्रायल के लिए 300 वॉलंटियर्स के आवेदन मिले थे, जिनमें 15 लोगों की स्क्रीनिंग की गई है और वैक्सीन के सेकंड फ़ेज़ का ट्रायल किया जाएगा। अब आइए जान लेते हैं एम्स का क्या कहना है। बात करें पटना एम्स की तो कोरोना की देसी वैक्सीन के पहले चरण की सफलता के बाद आईसीएमआर ने दूसरे चरण के परीक्षण की अनुमति दे दी है। एम्स के चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर सीएम सिंह ने बताया कि पहले चरण में चवालीस वॉलंटियर को कोविड वैक्सीन दी गई थी और सभी वॉलंटियर पूरी तरह स्वस्थ हैं। इसका मतलब है कि पहले फ़ेज़ का ट्रायल जो है वो सफल रहा है और अब दूसरे फ़ेज़ के ट्रायल की शुरुआत की जा रही है। तो सेकंड फ़ेज़ के ट्रायल के पहले दिन आए हुए 31 लोगों में से 9 लोग अनफिट पाए गए हैं। 22 लोगों की जाँच रिपोर्ट आते ही वॉलंटियर्स को दूसरे चरण के परीक्षण के लिए डोज लगाई जाएगी। वैक्सीन लगने के बाद दो घंटे तक सभी वॉलंटियर्स को डॉक्टरों की निगरानी में रखने के बाद उन्हें घर भेजा जाएगा। इस बीच डॉक्टरों की टीम उनके स्वास्थ्य की जानकारी लेती रहेगी। चौदह दिन बाद परिणाम अनुकूल रहने पर वैक्सीन की दूसरी डोज दी जाएगी। डॉक्टरों के अनुसार पहले चरण की इस तरह दूसरा चरण भी सफल रहेगा और जल्द ही आईसीएमआर व भारत बायोटेक हैदराबाद द्वारा निर्मित वैक्सीन लॉन्च कर दी जाएगी। वैक्सीन लॉन्च हो जाने के बाद कोरोना संक्रमण पर कुछ हद तक नियंत्रण पाया जा सकेगा। तो इस तरह से ये संभावना है कि एक या डेढ़ महीने के बाद, यानी कि अक्टूबर लास्ट तक वैक्सीन जो है वो भारत में उपलब्ध हो जाएगी। भारतीय वैक्सीन भारत के लोगों के लिए उपलब्ध हो जाएगी, ऐसी आशा व्यक्त की जा रही है। तो ये थी कोरोना वैक्सीन से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों को, फ्रेंड फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स और नई नई जानकारियाँ आपको लगातार मिलती रहें। Okay, thank you.